पिछले प्रेस कॉंफरेंस में मैंने इनसे सवाल पूचा, प्रेस वालों से सवाल पूचा, आमतौर से ये पूछते हैं, मैंने पूचा भहिया, एक बात बताओ, आप नरेंद्र मोदी जी का चहरा 24 गंटे दिखाते हो, आप अश्वरिया राइ जी की बात करते हो, अक्षे कुमार की बात रखते हो आप महंगाई की बात क्यों नहीं रखते हो आप बेरोजगारी की बात क्यों नहीं रखते हो जो जम्मू कश्मीर में गरीब लोगों से उनकी जमीन जो चीनी जारी है वो हमें मीडिया में क्यों नहीं दिखाई देता जो कश्मीरी पंडितों के साथ यहां सरकार अन्याय कर रही है आज सुबह मेरे साथ मेरे से मिलने एक डेलिगेशन आया और उन्होंने अपनी बात रखी मैं हरान हो गया उन्होंने कहा और मैं मीडिया के सामने यह कहना चाहता हूँ उन्होंने मुझसे कहा कि जब उनका डेलिगेशन लेफटेनन गवर्नर के पास गया तो लेफटेनन गवर्नर ने उनसे कहा कि तुम्हें भीक नहीं मागनी चाहिए यह देखिए लेफटेनन गवर्नर ने कश्मीरी पंडितों के डेलिगेशन को कहा कि आपको भीक नहीं मागनी चाहिए लेफटेनन गवर्नर जी यह भीक नहीं माग रहे हैं यह अपना हक माग रहे हैं और अगर आपको कुछ करना चाहिए तो आपको इनसे माफी मागनी चाहिए अपको आपको बना चाहिए